नमस्कार मैलीजा आप देख रहे हैं सब्रंग समाचार राखी का तहवार और बजार हो चुका है गुलजार आपको अभी हम रूबरू करवाएंगे इस बार राखियों के जो सबसे सस्ती राखी बजार में कौन से मिल रही है और सबसे महंगी और लोगों से जानने की करेंगे वो राखी के तहवार को किस रूब में रेखते हैं वैसे तो भाई बहन का ये तहवार भाई बहन के अटूर्ट बंधन को दर्शाने वाला रक्षा बंधन का तहवार और दो वर्शों के बाद जिए कोरोना काल खतम होने के बाद बजार पूरी तरीके से गुलजा है और कौन सी राखी कही न कहीं अपना जो लोहा मनवा रही है बाजार में खासी भीड़ देखने को मिल रही है क्योंकि दो सालों के बाद कोरोना काल के बाद इस तरीके का तैवार और एक प्यार का प्रतिक है यह तैवार तो हम अभी दुकानदार जैसे हमार साथ मौजूद है और इन भाईया से जाने की कोशिश करेंगे कि कौन सी राखी किस हिसाब से आपकी बिकरी है राखी तो बहुत बढ़ी है तो थोड़ा सा अभी थोड़ा सा कम्जोर है तो राकी हमारा इक तो बहुत अच्छा है फिर भी सब लोग का वे उत्सा नहीं है भीकते हुए आ रहे है और जबर्दस राकी का सहलिक हो रहा है अच्छा सब खरिदारी कर रहे है सब चाहता में रेड कोट में आरे फिर भी राखी का भी क्रिया हो रहा है सब लोग लेरा कि सबसे सस्ती राकी कौन सी है आप दिखाई हमारे पस यह सब आ जाएगा राइड है तीन तीन रूपे अच्छा 600 अर्पे करा है यह चैसों पर करागिये सब से मंगी राकी अर्श अरेंक्ट में और परी तुन की अच्छा सिर्थी बन्त्राट तीन ओन पारिया में राकी आपका अमरिके यहां हैं जैसा अपने दोकान दार भी खुष है क्योंकि दो सालों के बाद इनकी जो बिखरी है उसमें काफी बढ़ोतरी हो रही है और लोग यहां आप देखेंगे कि कितनी भीड हो चुकी है जो महिला है वो अपने भाई के लिए राखी लेने के लिए आई हुई है और सबसे महंगी राखी जो इनके पास मौजूद है वो 600 रुपे की इनोंने हो रही है बरसात के बावजूद लोग शत्री लगा कर के आ रहे हैं उत्साह की बिल्कुल कमी नहीं दिखाई पड़ रही है इस बजार में लोग बढ़ चड़के हिस्सा बन रहे है रक्षा बंदन का तहवार और ऐसे में कहां महिलाई पीछे हचने वाली अपने भाईयों के लिए साल में एक ही बार रक्षा बंदन का तहवार आता है और महिलाई इसमें बढ़ चड़के हिस्सा लेती है अभी बजार के हालात भी अच्छे चल रहे हैं बजार में भी बिक्री अच्छी चल रही है ऐसे दुकानदार से जब बात करने पर उनका कहना है कि हमारी रा इना कहीं जो देख पा रहे हम कि बजार में महिलाएं बड़ चड़के आ रही हैं क्योंकि अपने भाई के लिए राखी लेना आखिर किसको फसंद नहीं होगा सभी चाहती होंगी क्योंकि साल में एक बार रक्षा बंदन का तैवार आता है और ऐसे में महिलाएं काफी उतस है भावी के लिए भी जो राखिया मिलती है वो भी यहां पर मौझूद हम इन से जाने की कोशिश करेंगे कि यह किस प्रकार मौझूद है और क्या कुछ ट्रेंड अभी चल रहा है भावी की राखियों में अभी यह नया टैप के चला हुआ इस तरह का चूड़ी में सब्स अब प्रकार के भावियों के लिए जो आती है राखिया वो तीनों प्रकार की अभी यह ट्रेंडिंग चल रहा है कही न गई यह चीज़े जादा डिमांड में है जो कस्टमबर है वह उनकी डिमांड जादा है यह पहले से जो चला आता है वो है और यह जैसे कि आपको बता इस तरीके की जो राखियां है प्रेसलेट एक तरीका गया ब्रेसलेट है यह भी भावी की लिए राखी है उसमें से एक है और इसको बाद में सूट में जो महिलाए बहती है वैसा वो उसमें यूज कर सकती है इसी राखियां आने वाली है क्योंकि अभी जो राखियों का ट्रेंड चल रहा है अमेरिकन डायमंड की राखियां जादा ट्रेंडिंग दिखाई पड़ी है लोगों की भी मांग यही है ग्राहक की यह मांग है और ऐसे में बजार वाले भी काफी खुश नजर आ रहे है ऐसी खबरों के लिए बने रहे सब्रक समाचार के साथ कैमरपो संदीब कर दो